हेलो एवरीवन, देखिए अब नेक्स्ट टॉपिक करते हैं Kepler's law of planetary motion. देखो केपलर ने तीन लॉ दिए थे। पहला क्या लॉ था? लॉ ऑफ ऑर्बिट। ये फर्स्ट जो लॉ है केपलर्स का वो क्या है? लॉ ऑफ ऑर्बिट्स। और सेकंड क्या है हमारे पास? लॉ ऑफ एरियाज। और जो थर्ड लॉ है वो क्या है? लॉ ऑफ पीरियड्स। ठीक है, तो जो फर्स्ट लॉ है लॉ ऑफ ऑर्बिट्स, इसमें केपलर्स ने क्या बताया कि जितने भी प्लैनेट्स हैं जो सन के अराउंड चक्कर काट रहे हैं, वो उसका जो ऑर्बिट है वो कैसा है? इलिप्टिकल ऑर्बिट है। मतलब क्या है कि जैसे ये सन है और इसके चारों तरफ जो चक्कर काट रहे हैं प्लैनेट, जैसे मान लो ये एक प्लैनेट है, तो इसका जो ये ऑर्बिट है ये कैसा है? इलिप्टिकल शेप में है। ठीक है, एलिप्स है। अब इलिप्स क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। देखो इलिप्स की शेप कैसी होती है, इस तरीके से ओवल सी शेप होती है। ठीक है, जैसे सर्कल तो ये होता है, सर्कुलर नहीं, इसको ये आपने थोड़ा सा चपटा कर दिया इस तरीके से, तो ये क्या होता है? एलिप्स होता है। इसमें देखो ये इसकी क्या होती है? मेजर एक्सिस बड़े वाली, और ये वाली क्या होती है इसकी माइनर एक्सिस छोटे वाली। क्लियर है इतनी बात? ये मान लो इसका सेंटर हो गया ओ। अब इसमें क्या होते हैं, दो फोकाई होते हैं। ठीक है, एक होता है यहाँ पर और एक होता है यहाँ पर। क्लियर, दो फोकाई हो गए इसके। ठीक है, इसको हम बोलते हैं एस और इसको बोलते हैं हम एस डैश। ठीक है, अब जो सन है ना, सन इन दोनों किसी फोकाई पे किसी एक पे होगा। ठीक है, जैसे मान लो इस पे सन है, ठीक है, इस वाली फोकाई पे मान लिया हमने कि क्या है, सन है, और इसके चारों तरफ जो चक्कर काट रहा है वो ये प्लेनेट है यहाँ पर। ठीक है, तो इसका ऑर्बिट कैसा है? इलिप्टिकल है। क्या इतनी बात क्लियर है? ठीक है, तो मैंने आपको बताया ये इसकी मेजर एक्सिस और ये क्या हो गई इसकी माइनर एक्सिस, और इसके क्या होते हैं, दो फोकाई होते हैं। इतनी बात आपको याद होनी चाहिए इलिप्स के अंदर। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो हम अगर यहाँ पर इसको बनाएं ढंग से थोड़ा सा, तो देखो इस तरीके से मैंने ये शेप बना दी इसकी। ठीक है, और मैंने क्या बनाया इसमें, ये इसका मेजर एक्सिस हो गया और ये इसका इसमें माइनर एक्सिस हो गया और ये इसका सेंटर ओ हो गया। ठीक है, ये पॉइंट मैंने बना दिया एस और ये पॉइंट बना दिया मैंने S dash, that is the foci of that ellipse. Clear है? और फोकाई पे, इस एस वाली फोकाई पे हमने क्या मान लिया, सन को मान लिया। इस तरीके से मैं इस पे सन बना देता हूँ। ठीक है, किसी भी एक फोकाई पे हो सकता है ये, ठीक है जी, या तो इस पे है या इस पे है, लेकिन इलिप्स के किसी एक फोकाई पे है ये। ठीक है, ये हमने कंसीडर किया जो कि केपलर ने बताया। ठीक है, और जैसे कि मान लो इसमें जो प्लेनेट है, ये यहाँ पर मान लो ये एक प्लेनेट हो गया। ठीक है, ये इस ऑर्बिट में क्या कर रहा है, रिवॉल्व अराउंड हो रहा है किसके, सन के। कितनी बात क्लियर है? ठीक है, अब इसमें जो ये हमारे पास मेजर एक्सिस है, ठीक है, इसकी जो ये लेंथ होती है मेजर एक्सिस की, ये कितनी होती है, टू ए। तो जो ये सेमी मेजर एक्सिस है, सेमी मेजर एक्सिस मतलब क्या है, इस मेजर एक्सिस का हाफ सेमी मेजर एक्सिस। ठीक है, ये कितनी हो जाएगी आपके पास, ए हो जाएगी, और इधर से भी ये कितनी हो जाएगी, ए हो जाएगी। ठीक है, और जो ये वाली है माइनर एक्सिस, माइनर एक्सिस की जो लेंथ है वो कितनी हो गई, टू बी हो गई। ठीक है, तो सेमी माइनर की बी हो जाएगी। ठीक है, चलो हमें तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी आगे। ठीक है, सेमी मेजर एक्सिस क्या होती है, ए होती है। ठीक है, यहाँ से यहाँ, क्लियर है। अब अगर इसमें हम बना दें, ये पॉइंट पी बना दें और ये वाला ए बना दें, क्लियर है इतनी बात? ठीक है, तो अगर आप देख पा रहे हो कि जो सन से पास वाला जो पॉइंट है वो कौन सा है, पी है, और जो दूर वाला पॉइंट है वो कौन सा है, ए है। तो ये जो पास वाला पॉइंट पी है इसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर देखो प्री हेलियन, क्या बोलते हैं इसको, perihelion, that is a closest to the sun, perihelion. Perihelion क्यों बोला, प्री मतलब पहले किससे, हीलियन, हीलियन मतलब सन के लिए यूज होता है, हीलियन वर्ड किसके लिए यूज होता है, सन के लिए यूज होता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। जैसे कि जियो जो होता है वो किसके लिए यूज होता है, अर्थ के लिए। जैसे आपने जियोग्राफी पढ़ते हो तो जियोग्राफी, जियो मतलब अर्थ, ग्राफी, इस तरीके से जियोग्राफी, क्लियर। तो जियो यूज होता है अर्थ के लिए और हीलियन होता है सन के लिए। तो प्री हीलियन का मतलब क्या है, ये पी पॉइंट है जो कि है क्लोजेस्ट टू द सन, और ये जो ए होता है ये क्या होता है, एपहीलियन। कौन सा होता है ये, एपहीलियन, ये रहा एपहीलियन। एपहीलियन मतलब क्या हो गया, पोस्ट हीलियन, एक तरह से आप कहेंगे सन के बाद वाला पॉइंट एपहीलियन, और साथ में ये क्या है, इससे फारदेस्ट है, दूर है, समझ रहे हो। तो ये जो डिस्टेंस है कैसा है, फारदेस्ट है सन से ए वाला, इसको बोलते हैं एपहीलियन, सन के बाद वाला पॉइंट। क्लियर है बात, इतनी बात। तो एपहीलियन और प्री हीलियन का मतलब क्या है, प्री हीलियन पास वाला पॉइंट, एपहीलियन दूर वाला पॉइंट होता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए, क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब देखो एक चीज़ को समझो कि जो ये केपलर्स ने लॉ दिए थे, जो Planetary Motion यानी कि प्लैनेट के Motion के जो लॉज दिए थे केपलर ने, इन लॉज के बाद ही न्यूटन ने अपनी थ्योरी दी थी। जो न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation आप पढ़ते हो ना, वो ये चीज़ उसके बाद ये वाला डाटा था केपलर्स का, उसके बाद न्यूटन ने अपनी थ्योरी बताई थी। क्लियर है इतनी बात, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आपके मन में आ रहा होगा कि इसने इलिप्टिकल ऑर्बिट के बारे में बताया, ये कैसे बताया होगा केपलर ने। तो देखो इस चीज़ को समझो, अगर आपको पहले पता है कि पहले तो ये भी थ्योरी थी कि अर्थ जो है स्टेशनरी है और उसके अराउंड सब जो हैं चक्कर काट रहे हैं, सन हो गया, ये वो सभी प्लैनेट्स जो हैं और अदर, ठीक है, सन तो एक स्टार है, बाकी जितने प्लैनेट है वो सब क्या कर रहे थे, अर्थ के चारों तरफ चक्कर काट रहे हैं, ये थ्योरी थी। क्योंकि हमें भी यही लगता था कि जैसे सन हमारे ईस्ट से निकलता है और वेस्ट में क्या हो जाता है, उसका सनसेट होता है, ठीक है ना। सनराइज कहाँ से होता है, ईस्ट से, और सनसेट वेस्ट में होता है, यही बात आपको पता है, ठीक है। तो देखने में ऐसी लगता है कि ये सन इधर से, मतलब मान लो ये इस तरीके से समझो ये अर्थ है, ठीक है, तो हमें ऐसा लगता है ये सन यहाँ से ऐसे जाता हुआ इधर जा रहा है, मान लो ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, तो हमें ऐसा लगता है, तो यानी कि सन घूम रहा है, ऐसा लगता था। लेकिन ये सब थ्योरीज भी जो थी वो गलत हुई, ठीक है। बाद में जो गैलीलियो था, गैलीलियो ने बताया, ठीक है, वैसे तो जो एक साइंटिस्ट था कोपरनिकस, ठीक है, कोपरनिकस साइंटिस्ट भी नहीं, एक तरह से फिलोसफर था, इसने एक थ्योरी कि अर्थ जो है वो घूमती है सन के अराउंड, ना कि सन अर्थ के चारों तरफ घूमता है, ठीक है। लेकिन इसकी बात को इतना जो है जिसे हम कहते हैं ना इंपॉर्टेंस नहीं दी। फिर गैलीलियो आया, गैलीलियो ने भी कुछ अपनी स्टडीज़ की और उसके बेसिस पे उसने क्या कहा कि जो अर्थ है वो रिवॉल्व करती है सन के अराउंड, सन स्टेशनरी है, ये बात हुई थी, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद जो गैलीलियो था उसने यही Gravitation वगैरह की जो है स्टडी करी, मतलब कि ये सब प्लैनेट्स घूम कैसे रहे हैं, मतलब एक तरफ सन के चारों तरफ चक्कर कैसे काट रहे हैं, ये सब स्टडी उसने करनी शुरू कर दी थी, लेकिन वो किसी एक जिसे कहते हैं ना प्रॉपर रिजल्ट पे नहीं पहुंचा, ठीक है। फिर उसके बाद आया एक साइंटिस्ट टाइको ब्राहे, याद रखना ये, इसकी तो बड़ी इंपॉर्टेंस है टाइको ब्राहे की, इसका नाम कोई नहीं जानता, लेकिन इसने बड़ा कमाल का काम किया। इसने क्या किया, गैलीलियो से ये पूरा का पूरा जो था इन्फ्लुएंस था, ठीक है, उसकी सारी थ्योरीज पे एग्री करता था। तो इसने क्या किया, अलग अलग स्केचेस बनाने शुरू किए प्लैनेट्स के अलग अलग टाइम पे कि कौन प्लैनेट कहाँ पर है, ठीक है। इस तरीके से वो अपनी पूरी लाइफ इसी में उसने निकाल दी, डाटा इकट्ठा करता चला गया प्लैनेट्स कब कहाँ है किस टाइम पे, ठीक है। तो चलो इसने भी कोई ऐसी पर्टिकुलर जो कहते हैं ना रिजल्ट नहीं दे पाया, लेकिन इसने डाटा पूरा तैयार कर लिया था। उसके बाद ये केपलर आया, केपलर इसको बड़ा मानता था टाइको ब्राहे को, तो उसने इसका जो डाटा था ना पूरा का पूरा वो स्टडी किया। वो स्टडी करने के बाद केपलर्स ने ये लॉ दिए तीन, और इन तीन लॉ के बाद न्यूटन ने अपनी थ्योरी दी। तो समझ लो जो जैसे न्यूटन की कहानी नहीं सुनते थे हम कि एप्पल नीचे गिरा, न्यूटन के दिमाग में आया एप्पल नीचे कैसे गिरा, ठीक है, उस तो उसको Gravitation की कहानी समझ में आई। तो ऐसा कुछ नहीं था, समझ रहे हो ना। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि किसी एक लॉ पे जब आप कोई लॉ आप पढ़ रहे हो, ठीक है, तो उस पर सोचो कितने साल लगे हैं, समझ रहे हो। तो मतलब आप समझ लो 300-400 साल लगे, 200-300 साल, ठीक है, तब जाके वो न्यूटन ने अपनी थ्योरी दी। उसने देखो कैसे गैलीलियो का डाटा था, फिर टाइको ब्राहे ने किया स्टडी, टाइको ब्राहे का डाटा किसने किया, केपलर ने स्टडी किया, केपलर वाली की कहानी न्यूटन ने दी फिर आगे Gravitation लॉ बना के। क्लियर है इतनी बात? तो समझ लो पिछला कितना डाटा इकट्ठा होता रहता है, उसके बेसिस पे साइंटिस्ट अपना काम करते हैं। तो इतनी बात आपके क्लियर हो रही होगी कि न्यूटन ने कैसे अपना Gravitation लॉ दिया, ठीक है, कहाँ से कहानी चली थी गैलीलियो वाली और कहाँ पर गई है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो देखो यहाँ पर हमने यही सब लिखा हुआ है कि Kepler formulated the following three laws, ठीक है। क्या है कि लॉ ऑफ ऑर्बिट है फर्स्ट लॉ, जिसमें हम कहते हैं कि according to this law all the planets revolve around the sun in an elliptical orbit. तो जितने भी प्लैनेट्स हैं अराउंड द सन वो किसमें घूमते हैं, एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमते हैं, with the sun situated at one of the two foci. अब मैंने आपको बताया था दो फोकाई हैं, जैसे एक होता है, अगर एक सर्कल होता है तो उसका हम कहते हैं फोकस है, एक चीज को फोकस बोल देते हैं। अब दो हैं तो इसको हम फोकाई बोल रहे हैं इसलिए, ठीक है। तो किसी एक फोकाई पे सन सिचुएटेड है, क्लियर है इतनी बात? वो किसी पे भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन हमने अभी डायग्राम के अकॉर्डिंग मान लिया कि इस पे है। क्लियर है इतनी बात? बताओ कोई दिक्कत? इसमें हमने ये बताया फिर आपको ये पी पॉइंट है, ये ए पॉइंट है, पी को बोलते हैं पेरीहीलियन और इसको ए को बोलते हैं एपहीलियन। पेरीहीलियन क्यों पास में है और एपहीलियन क्यों दूर में है, ठीक है। और यहाँ पर भी आप इसको नाम दे दो, चाहे ये वाला बी पॉइंट मान लो, ये वाला सी पॉइंट मान लो, ठीक है। फिर ये लिखा हुआ है कि as shown in figure the planet move around the sun in an elliptical orbit. Obviously बात है, ये हमने दिखा दिया एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहे हैं, ठीक है, सन के अराउंड ये चीज़, ठीक है। And ellipse has two foci, ellipse के क्या है, दो फोकाई हैं, एस और S dash, and the sun remain at one focus S, ठीक है। और हमने किस पे माना है सन को, एस पे ही है वो, ठीक है, स्टेशनरी है, clear. The point P and A on the orbit are called perihelion and aphelion, ये मैंने आपको बता दिया। एंड रिप्रेजेंट द क्लोजेस्ट, जो पेरीहीलियन है वो क्लोजेस्ट बताता है, एंड फारदेस्ट कौन बताता है, aphelion, distance from the sun respectively. यही सब मैंने कहानी आपको बताई है, ठीक है। बात करते हैं अब लॉ ऑफ एरियाज की, ठीक है। देखो लॉ ऑफ एरियाज में क्या कहता है, कहता है according to this law all the planet sweeps out equal areas in equal interval of time. इसका मतलब क्या है, देखो इस चीज को समझो यहाँ पर। जैसे ये एक एलिप्स बना दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। और इस एक फोकाई ये है, एक फोकाई यहाँ है इसकी, इस फोकाई पे हमने क्या मान लिया, सन है, ठीक है। अब यहाँ पर ये प्लेनेट है, ठीक है, ये वाली लाइन इसको ज्वाइन कर रही है, ठीक है। ये प्लेनेट है, यहाँ से यहाँ पहुँच गया, ठीक है, क्लियर है। तो ये हमने फर्स्ट केस कंसीडर किया जिसमें हम मान लेते हैं ये वाला जो है पॉइंट ए मान लो और ये वाला बी मान लो, ठीक है। तो इसने यहाँ से यहाँ कितना डिस्टेंस कवर किया, ये ए बी डिस्टेंस कवर किया, ठीक है। मान लेते हैं ये इस टाइम पे इसकी जो लीनियर वेलोसिटी है वो we one है और टाइम इसको लगा टी वन, क्लियर है इतनी बात, ठीक है, समझ रहे हो ना इतनी बात, ठीक। तो ये इस तरीके से यहाँ से यहाँ जा रहा है, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो ये इस तरीके से घूम रहा है प्लेनेट, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। फिर ये प्लेनेट यहाँ घूमता घूमता यहाँ पर पहुँचा, इसको हमने कंसीडर कर लिया ये पी पॉइंट, ठीक है। और यहाँ से फिर इसका ये वाला इतना डिस्टेंस इसने कवर किया, ये वाला इतना मान लेते हैं ये, ठीक है, क्लियर है। इसको मैंने मान लिया क्यू। अब ये क्या कह रहा है, कह रहा है जितना एरिया इसने यहाँ किया, ठीक है, और उतना ही एरिया ये यहाँ पर भी स्वाइप करेगा, क्लियर है। स्वाइप मतलब समझते हो ना, ये प्लेनेट यहाँ है इस तरीके से, तो मान लीजिए एक सेकंड की हम बात करें, एक सेकंड में इसने इतना एरिया यहाँ कवर किया, ठीक है। फिर हमने यहाँ पर बात करी तो ये यहाँ पर है, ठीक है, तो एक सेकंड में हमने देखा इसने कितना एरिया कवर किया, जितना यहाँ किया था उतना ही एरिया इसने यहाँ किया, ठीक है। तो जैसे हम मान सकते हैं ये ए वन है और ये वाला एरिया ए टू है, तो अकॉर्डिंग टू this law क्या है हमारे पास, A one is equal to क्या है, ए टू है। या फिर हम लिख सकते हैं यहाँ कि एरिया ऑफ ये वाला triangle S A B is equal to area of triangle कौन सा हो जाएगा, ये एस पी क्यू हो जाएगा। क्लियर है इतनी बात, ये चीज़ समझते हो, सेम टाइम की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। जैसे मान लो एक सेकंड में इतना एरिया कवर किया तो इधर भी एक सेकंड में ये इतना ही एरिया कवर करेगा। क्लियर है इतनी बात या नहीं बताओ, ठीक है। तो यही लिख रखा है according to this law all the planet sweeps out equal areas in equal interval of time, ये कहानी हो गई, ठीक है। अब जब मैं कहता ना एक सेकंड में कितना एरिया कवर किया, उसको हम बोलते हैं areal velocity, that is areal velocity of a planet around the sun is constant. तो एरियल वेलोसिटी क्या होती है कि एरिया कवर करना एक सेकंड में, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है उसमें ये कि कांस्टेंट है, ये भी हम अभी बात करेंगे। क्लियर है, बताओ इतनी बात समझ में आई है, ठीक है। इसमें मैं मान लेता हूँ ये आर वन डिस्टेंस हो गया इससे एस से ए वाला, और ये वाला एस से पी वाला are to distance हो गया। क्लियर है। अब जैसे हमने बात करी यहाँ पर कि एरियल वेलोसिटी क्या होती है, area covered per unit time, यानी कि एक सेकंड में कितना एरिया कवर किया, ठीक है। तो अगर हम ये निकाल लें यहाँ पर, तो देखो अगर यहाँ की, की हम बात करें इस वाले ट्रायंगल में, देखो इस वाले ट्रायंगल में एरिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखो आपको साफ दिखाई दे रहा है कि जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है वो क्या होता है आपके पास, बताओ जल्दी से। One by two base into में हाइट, ठीक है। अब बेस इंटू हाइट में क्यों होता है, क्योंकि ये देखो जैसे आपको एक सर्कल की कहानी पता है ना कि ये यहाँ से ये रेडियस है तो ये किस पे होती है, हमेशा 90 डिग्री पे होती है ये चीज़, ठीक है। ये आपको पता है कहानी पहले से ही। यहाँ से देखो, देखो जैसे एक सर्कल है, ये रेडियस है, तो इस सर्कल पे ये क्या होता है आपके पास 90 डिग्री पे होती है। ये तो चीज़ पता है ना आपको, बताओ कैसे कह रहे हैं हम, जैसे हम कहते हैं ना इस पर एक टेंजेंट डालो तो ये 90 डिग्री पे ही होता है, तो वही चीज़ हम कर रहे हैं यहाँ पर, ये चीज़ हो गई, ठीक है। अब ये हमने क्या मान लिया, एक डिस्टेंस मान लिया, तो एक तरह से ये टेंजेंट लग रहा है, तो ये क्या है 90 डिग्री है, ठीक है। तो one by two base into में हाइट होती है, क्लियर इतनी बात बताओ, ठीक है। तो देखो जो 90 डिग्री है उसके सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेनस, यही होता है, ठीक है। और जो थीटा होता है उसके सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो जो बचा वो क्या होगा, बेस होगा, क्लियर है इतनी बात। तो यहाँ पर अगर आप समझो इस बात को कि ये एंगल हो गया, मान लो ये 90 डिग्री हो गया, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास, इसका थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर, तो one by two base into में हाइट होता है, जो फॉर्मूला होता है राइट एंगल ट्रायंगल का, बेस इंटू में हाइट होता है, ठीक है। तो वन बाई टू अगर हम एस ए बी की बात करें तो इसका बेस क्या बन गया, मान लो ये आर वन, और जो हाइट बन गई इसकी वो क्या बनेगी, ये वाला डिस्टेंस ए बी, यही बनेगी, ठीक है। अब ए बी डिस्टेंस की वैल्यू क्या होती है, डिस्टेंस का फॉर्मूला या डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी क्या होती है, देखो डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होती है, ठीक है। तो यहाँ से डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, वेलोसिटी इंटू में टाइम, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपके पास, वी वन टी वन हो गया, वी वन टी वन हो गया। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ में आ रही है बात, ठीक है। सिमिलरली हम इधर की बात करें अगर कि area of S P Q, और इसमें अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ ये we to velocity और टी टू टाइम है, ठीक है। तो इसका भी क्या हो जाएगा, वन बाई टू बेस कितना है इसका हमारे पास are to, और जो हाइट है वो कितनी बन जाएगी वी टू टी टू। और एक चीज़ याद रखना, इसमें हम T one equal to T two की बात कर रहे हैं, सेम टाइम की बात कर रहे हैं, क्लियर है। ये चीज़ समझ में आई आपको कैसे निकाले हमने एरिया, ठीक है। तो यही चीज़ हमने यहाँ पर देखो करनी है, देखो कैसे कह रहा है area covered per unit time. अगर हम देखो यहाँ पर ये एरियल वेलोसिटी निकाल रहे हैं इधर वाले की, तो हमारे पास क्या आई है ये वन बाई टू एरिया अपॉन में क्या होता है इसके लिए पर unit टाइम में एरिया अपॉन में टाइम। तो एरिया कितना निकला हमारा, अगर देखें वन बाई टू इंटू में V one T one into में आर वन, ठीक है, और अपॉन में क्या कर देंगे टाइम टी वन से डिवाइड। तो एरियल वेलोसिटी अगर हम देखें वन बाई टू इंटू में वी वन आर वन आ गई, ठीक है जी, इसके लिए इस वाले पार्ट के लिए एरियल वेलोसिटी, क्योंकि इसका एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या निकला था, ये निकला था हमारे पास, समझ रहे हो। तो इसके लिए हमने टी वन से इसे डिवाइड कर दिया। पर unit टाइम का मतलब क्या होता है, एक सेकंड के लिए। तो अगर मान लो ये टी वन पाँच सेकंड भी है तो पाँच से इसको डिवाइड कर दिया तो एक सेकंड का आ गया हमारे पास कि एक सेकंड में कितना एरिया निकला, समझ रहे हो इतनी बातों को, ठीक है। तो Area covered per unit time, area covered ये था, पर unit टाइम मतलब जितना टाइम था उसे डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो एक सेकंड में एरिया कवर कितना हुआ, इतना हुआ, ये मतलब हुआ इसका, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू लो, जो ये अकॉर्डिंग टू लो है वो ये क्या कह रहा है कि एरिया वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब क्या है कि जितनी ये आई है one by two V one R one आई है, उतनी ही ये वाली एरियल वेलोसिटी होगी, ठीक है, जो कि कितनी बनेगी हमारे पास one by two V two R two बनेगी। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई दिक्कत इसमें? तो यहाँ से देखो अगर आप कहानी को समझोगे तो यहाँ से देखो ये V one R one is equal to में वी टू are to बना, और अगर हम यहाँ से देखें we one upon में V two is equal to में ये बन जाएगा आपके पास are two upon में आर वन. तो यहाँ से अगर आप देखो we one यहाँ है, आर वन यहाँ है, और अगर we to देखो नीचे है और are to यहाँ ऊपर है, यानी कि वी और आर क्या है एक दूसरे के इन्वर्सली है। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है V is inversely proportional to R. इसका मतलब क्या है, मेन कहानी क्या है यहाँ से कि आर जब ज़्यादा होगा वहाँ वेलोसिटी कम हो जाएगी। देखो जैसे यहाँ की हम बात करें कि आर यहाँ ज़्यादा है तो यहाँ वेलोसिटी क्या रहेगी, कम रहेगी, और यहाँ आर कम है तो यहाँ वेलोसिटी ज़्यादा रहेगी। तो मतलब एक कंक्लूजन क्या मिल रहा है आपको कि सन के पास प्लेनेट तेज़ी से चलते हैं, ठीक है, मतलब चक्कर काटते हैं, और दूर जब होते हैं तो वो थोड़ी उनकी स्पीड कम हो जाती है, ये मतलब है। तो यही चीज़ यहाँ लिख रखी है कि it means linear velocity of the planet is more when it is closer to the sun than its linear velocity when away from the sun, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई गई है, लीनियर वेलोसिटी ज़्यादा होती है जब क्लोजर होते हैं सन के और कम होती है जब दूर होते हैं सन के, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। अब मेन यहाँ से एक कहानी आपको समझनी है क्या कि जो एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व्ड है, वो यहाँ से केपलर लॉ से भी आप समझ सकते हो। देखो कैसे, देखो यहाँ कर देता हूँ मैं ये चीज़ ताकि आपको क्लियर रहे। देखो जैसे ये वी वन आर वन और ये वी टू are to आया था हमारे पास यहाँ से, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू the law ये कहानी बनी थी हमारे पास, ठीक है ना। एरियल वेलोसिटी क्या रहती है कांस्टेंट, तो ये हमने सेम कर दी थी, तो यहाँ से ये चीज़ बनी। अब देखो इसमें ना आप एम से मल्टीप्लाई कर दो दोनों साइड, क्योंकि मास तो क्या है प्लेनेट का सेम ही रहने वाला है, जो यहाँ है वही यहाँ है, ठीक है। तो मास ये हो गया, ठीक। अब यहाँ से अगर आप देखो, यहाँ से कहानी एम वी क्या होता है जल्दी से बताओ, पी होता है, क्या होता है पी, तो ये पी वन आर वन हो गया। और यहाँ से M V two, M V भी क्या है लीनियर मोमेंटम होता है, यानी कि P, P is equal to क्या होता है जी एम वी होता है ना, वही चीज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ, पी टू हो गया और ये क्या हो गया are to, और पी इंटू are क्या होता है एल, याद है ना ये, ठीक है। पी इंटू are क्या होता है जल्दी से बताओ, L, angular momentum, linear momentum multiply by R क्या होता है हमारे पास एंगुलर मोमेंटम होता है, तो L one is equal to में एल टू, तो यानी कि ये भी क्या है, यानी कि कांस्टेंट ही टर्म है, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड है, यहाँ से हमें ये चीज़ पता चलती है। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसको और भी हम थोड़ा सा कर सकते हैं क्लियर। देखो अगर आपको करना है ना ये चीज़, ये यहाँ तक यहाँ तक जब मैंने समझाया तो हो गया, आगे तो मैं ये सिर्फ आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपकी जो है नॉलेज अच्छी रहे कि केपलर लॉ से कैसे एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड है, ये चीज़ हमें पता चल गई, ठीक है। दूसरा और समझ सकते हैं एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट है वो कैसे, देखो अभी आपने देखा कि जो एरियल वेलोसिटी थी हमारे पास वो कितनी आई थी, ये one by two V one R one. तो मैं अगर इसको सिंपली ऐसे लिखूँ वन बाई टू वी और आर, ठीक है, वन बाई टू वी आर, ठीक है। अब देखो वन बाई टू वी की वैल्यू देखो, पी is equal to क्या होता है एम वी, और यहाँ से वी की वैल्यू क्या बनती है पी बाई एम। तो यहाँ से देखो ये पी बाई एम लिख दिया मैंने और ये आर। तो यहाँ से भी देखो आप one by two P into R क्या है, एल है और नीचे एम है। तो जो एरियल वेलोसिटी है, एरियल वेलोसिटी वो किसके इक्वल आ रही है यहाँ से एल बाई टू एम के। तो ये भी एक रिलेशन कई बार आपसे paper में पूछ सकते हैं कि कैसे आता है aerial velocity L by two M. और यहाँ से देखो आपको साफ पता चल रहा है कि ये कांस्टेंट ही होगा। क्यों कांस्टेंट होगा, देखो एंगुलर मोमेंटम क्या है हमारा, कंजर्व्ड है, कांस्टेंट है, और मास भी क्या है, कांस्टेंट है, तो एरियल वेलोसिटी भी क्या है, कांस्टेंट है। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ रही होगी जो ये लाइन हमने यहाँ पर लिखी थी कि that is the aerial velocity of the planet around the sun is constant. Clear है इतनी बात, बताओ कोई दिक्कत? ये एरिया समझ में आ गया था आपको, area of right angle triangle लगाया है हमने one by two base into में हाइट। मैं क्या कह रहा था कि ये वाला मान लो आपके पास थीटा है, अगर कितना एरिया स्वाइप किया तो ये थीटा एंगल है, तो थीटा के सामने वाला क्या होगा जल्दी से बताओ। अगर हमने ये, क्योंकि देखो ना एक छोटा सा पार्ट है, जैसे मान लो ये छोटा सा पार्ट है ये, तो इसको मैं ऐसे स्ट्रेट मान सकता हूँ, वो चीज़ है जैसे हम टेंजेंट डालते हैं ना ऐसे वाला, तो ये 90 डिग्री हो गया यहाँ पर। तो 90 डिग्री के सामने वाला क्या लेते हैं हम, हाइपोटेनस, और थीटा के सामने वाला क्या लेते हैं, परपेंडिकुलर, जो बचा वो क्या है, बेस है। तो ये वाला हमने क्या मान लिया, बेस, और ये क्या मान ली, हाइट मान ली, तो बेस इंटू में हाइट और वन बाई टू, इस तरीके से ये किया हुआ है। ठीक है, समझ में आई होगी बात। बात करते हैं आगे लॉ ऑफ पीरियड्स की। देखो लॉ ऑफ पीरियड्स या हम बात करें लॉ ऑफ टाइम पीरियड, जो थर्ड लॉ है वो क्या कहता है, कहता है according to this law the square of time period is directly proportional to the cube of semi major axis. मतलब क्या कह रहा है कि जो टाइम पीरियड है उसका स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है cube of semi major axis. देखो सेमी मेजर एक्सिस क्या है यहाँ पर, अगर हम लिखें इसको देखो इस तरीके से कि P O equal to O A equal to क्या है, A, that is a semi major axis है। ठीक है, तो ये ए से हम लिखते हैं यहाँ पर ये वाला, ये सेमी मेजर एक्सिस। ठीक है जी, क्लियर है। तो ये ए का क्या है, क्यूब है। मतलब क्या हो गया, क्या कह रहा है ये कि जो प्लैनेट चक्कर काट रहा है, मान लो ये सन है यहाँ, ठीक है, और ये प्लैनेट है, ठीक है, जो ये चक्कर काट रहा है इसका, ठीक है, इसका टाइम पीरियड कैसे निकलेगा, टाइम पीरियड का जो स्क्वायर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, इसकी जो ये मेजर एक्सिस है इसका सेमी मेजर एक्सिस यानी कि ये ए, इसके क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ये लिख रखा है according to this law the square of time period is directly proportional to the cube of semi major axis, to the cube of semi major axis of the elliptical orbit. अब कई बच्चे यहाँ पर ना देखते हैं बुक्स में, कईयों में लिखा होता है ये इस तरीके से लिखा होता है आर से भी कि ये डिस्टेंस है, बात सही है, डिस्टेंस है, ठीक है, लेकिन ये एलिप्टिकल है।
क्या है ये? इलिप्टिकल। अब इलिप्टिकल में अगर आप देखेंगे सन से जो हम देखें बात, सन से अगर हम बात करें तो ये डिस्टेंस अलग है, जब ये प्लेनेट यहाँ आएगा यहाँ का अलग हो जाएगा, यहाँ आएगा ये प्लेनेट यहाँ अलग हो जाएगा, तो अलग अलग डिस्टेंस है। तो उसका एक एवरेज लिया हमने, वो क्या मान लिया एलिप्स में कि जो इसकी सेमी मेजर एक्सिस होती है ए, इसको हम एवरेज डिस्टेंस ले सकते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ ए क्यूब ही बेस्ट रहेगा लिखना। आर से आप कंफ्यूज होते हो, सोचते हो कि ये रेडियस है शायद, ठीक है। एलिप्स में तो आप देख रहे हो रेडियस तो अलग अलग हो जाएगी, तो उसका जो एवरेज है वो हमने क्या लेते हैं इसका, ये semi major axis A cube. Clear है इतनी बात। यहाँ से अगर आप देखो T square is equal to में के आ जाएगा ए क्यूब, के क्या है यहाँ पर कांस्टेंट है, तो हम यहाँ लिख देंगे टी स्क्वायर अपॉन में A cube is equal to में क्या है, के है, that is a constant. Clear है। और इस कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है आपके पास, 2.95 इंटू में 10 की पावर माइनस थर्टी फोर। देखो टाइम का क्या होता है unit, ईयर, तो ईयर स्क्वायर, और इसके क्या होते हैं ये डिस्टेंस है एक तरीके का, मीटर होते हैं, तो मीटर क्यूब, तो यानी कि पर मीटर क्यूब, because नीचे है ये, ठीक है। तो ये होती है आपके पास कांस्टेंट की वैल्यू होती है। वैसे ये थोड़ी बहुत वेरी करती है प्लेनेट टू प्लेनेट, ठीक है, वो भी मैं बताऊंगा कि कैसे, ठीक है। तो इसी में अगर हम दो डिफरेंट प्लेनेट की बात करें, फॉर टू डिफरेंट प्लैनेट्स, तो वहाँ पर देखो क्या हो जाएगा ये हमारे पास, अगर हम देखें टी वन का square is directly proportional to, या डायरेक्ट हम करें इक्वल टू के ए वन का क्यूब, और दूसरा क्या हो जाएगा टी टू का स्क्वायर इज इक्वल टू में के ए टू का क्यूब। इनको करो डिवाइड, देखो टी वन का स्क्वायर अपॉन में टी टू का स्क्वायर इज इक्वल टू में के से के कट जाएगा, तो ऊपर बचेगा ए वन का क्यूब और नीचे ये ए टू का क्यूब। तो इस फॉर्मूले से हम जो है टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। अगर एक का टाइम पीरियड और ये सेमी मेजर एक्सिस दी हुई है और किसी एक का टाइम पीरियड दिया हुआ है या फिर मेजर एक्सिस दी हुई है इसकी, ठीक है, तो दोनों में से कोई एक चीज़ दी हो और एक निकालनी हो तो आप इजीली निकाल सकते हो। मतलब मैं क्या कह रहा हूँ, जैसे मान लो टी टू निकालना है तो टी वन दिया होगा, ए वन दिया होगा, ए टू दिया होगा, तो आप टी टू निकाल सकते हो। अभी करेंगे न्यूमेरिकल तब आपको क्लियर हो जाएगी, ठीक है। जो यहाँ से कहानी मेन पता चलती है वो क्या पता चलती है कि जो लार्जर डिस्टेंस होता है प्लेनेट का फ्रॉम द सन, तो उसका टाइम पीरियड भी क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा, बिकॉज टाइम क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके है, डिस्टेंस के है एक तरह से, ठीक है ना। तो the larger the distance of the planet from the sun, the larger will be its time of revolution around the sun. अब ये आपके समझ में आ रहा होगा कि larger the distance planet from the sun कह रहा है। देखो फ्रॉम द सन क्यों कह रहा है, क्योंकि हम कह रहे हैं ना कि सन से ही हम डिस्टेंस ले रहे हैं ये सारा, लेकिन ये अलग अलग है, तो उसके एवरेज को ही हमने क्या लिया कि सेमी मेजर एक्सिस ले लिया हमने, वो एक एवरेज डिस्टेंस हो जाएगा सन से उस प्लेनेट का।
क्लियर है, ये मतलब है यहाँ पर। क्लियर है इतनी बात। अब देखो जो मैं कह रहा था ना आपको कि ये जो के की वैल्यू ये वाली है ये थोड़ी सी वेरी करती है। देखो कैसे, देखो अगर आप एनसीईआरटी में देखोगे, ये देखो यहाँ पर देखो आपके सामने है मरकरी के लिए जो ए है सेमी मेजर एक्सिस है वो 5.79 है, तो उसका टाइम पीरियड कितना है 0.24 ईयर है, यानी कि इतना टाइम उसको चक्कर काटने में लगेगा सन के। और उसका क्यू है 2.95 इंटू में 10 के पावर माइनस थर्टी फोर, यहाँ दिया हुआ है कि 10 के पावर माइनस थर्टी फोर में चल रहा है ये है। तो ये 2.95 ही क्यों ले लिया था हमने सभी के लिए, क्योंकि ये देखो 2.95 से 3 के बीच में ही वेरी कर रहा है, बस इससे ऊपर नहीं जा रहा। तो एवरेज इसका 2.95 ले लिया था हमने कि कांस्टेंट ले लिया हमने 2.95 इंटू टेन की पावर माइनस में 34। अगर यहाँ पर आप ये देखो ये चीज़ समझ रहे हो ना, ये 2.95 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, तो टेन की पावर माइनस थर्टी फोर यहाँ लिखा हुआ है, इसने कहा आगे की वैल्यू यहाँ पर लिख दी है। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो जिसका ए ज़्यादा है उसका टाइम पीरियड भी ज़्यादा है। अब ए देखो यहाँ पर प्लूटो का कितना है 590, तो ए इस यहाँ पर प्लूटो का अगर आप देख रहे हो प्लूटो का 590 मीटर है, तो उसका टाइम पीरियड कितना है 248 ईयर्स, यानी कि 248 ईयर में सन का एक चक्कर काटता है। अब अर्थ का ले लो अपना, अर्थ का जो ए है वो कितना है 50 है, ठीक है। तो यहाँ पर जो टाइम पीरियड है वो कितना है 1 ईयर है, ये तो हमें पता भी है, ठीक है ना। अर्थ सन के चारों तरफ चक्कर एक साल में कट करती है, ठीक है, क्लियर है इतनी बात, काटती है मतलब। और यहाँ पर देखो क्यू जो है मरकरी के लिए ये है, वीनस के लिए ये है, अर्थ के लिए ये है, मार्स के लिए ये है। तो ये जो आगे की वैल्यू है ना कि टेन के बाद माइनस थर्टी फोर तो मल्टीप्लाई में चल ही रहा है सभी के साथ, ठीक है। लेकिन ये 2.95 से 3 चल रहा है या 98 चल रहा है, 2.99 चल रहा है, ये चल रहा है, ठीक है। तो ये एवरेज हमने सोच के क्या कर दिया था कि 2.95 मान लिया था कि ये हमारा एक कांस्टेंट वैल्यू है, तभी हम ये के से के काट रहे हैं हर प्लेनेट के लिए। क्लियर है ना इतनी बात। अगर हम ये अलग अलग वैल्यू लेंगे तो यहाँ पर मान लो दो प्लेनेट है, इनमें तो के अलग होगा, इसका के अलग होगा, फिर इनको सोल्व करो अपॉन में, ठीक है। तो इसलिए हमने क्या किया के सबका सेम मान लिया न्यूमेरिकल वैल्यू के लिए कि two point nine five into ten power minus thirty four होता है, ताकि जब डिवाइड हो तो ये कैंसिल हो जाए यहाँ पर। क्लियर है इतनी बात समझ में आ गई होगी आपके। तो ये जो केपलर्स के लॉ थे ये आपको समझ में आने चाहिए। फर्स्ट लॉ क्या था, लॉ ऑफ ऑर्बिट, जिसमें उसने बताया कि ऑर्बिट कैसा होता है प्लेनेट का, सन के चारों तरफ जब चक्कर काटता है तो वो इलिप्टिकल होता है, ठीक है। दूसरा law of areas, law of areas में क्या बताया उसने कि एक सेकंड में जितना एरिया स्वाइप करता है, ठीक है, वो इक्वल होता है अगर वो दूसरी जगह एरिया स्वाइप कर रहा है। क्लियर है, inter equal interval of time में यही बात लिखी हुई थी कि sweep out equal areas in equal interval of time. जितना एरिया यहाँ इसने स्वाइप किया एक सेकंड में उतना ही ये इधर करेगा एक सेकंड में, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, इनके एरियाज इक्वल होते हैं। ये बताया लॉ ऑफ एरियाज में। लॉ ऑफ पीरियड्स में क्या बताया कि जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब के। क्लियर है। तो ये थे हमारे पास तीन लॉ केपलर्स के, जिसको हम बोलते हैं Kepler's law of planetary motion. क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है? तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई है कि इसके लॉज के बाद ही न्यूटन ने लॉ ऑफ Gravitation दिया था। क्लियर है, कर लोगे इसको, ठीक है। इसके बाद हम कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे, वो बड़े important है क्योंकि वहाँ लॉग और एंटी लॉग की कहानी चलेगी, वो आपको समझ में आनी चाहिए। क्लियर, ओके जी, थैंक यू.